एक तरफ छपरा में गोली चलती है, तीन लोगों को, तीन राजद के तीन कार्यकर्ताओं को गोली लगती है, एक कार्यकर्ता की मौत हो जाती है और एक कार्यकर्ता कोमा में है, एक कार्यकर्ता बताया जा रहा है कि खतरे से बाहर है। और उसके बाद जो है राबड़ी देवी का बॉडीगार्ड लेके घूमने के कारण रोहिणी आचार्य पे कार्रवाई होती है। राबड़ी देवी के दो बॉडीगार्डों को सस्पेंड कर दिया जाता है, निलंबित कर दिया जाता है। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं के द्वारा रोहिणी आचार्य पर एफआईआर दर्ज कर दिया जाता है। एक वो दौर था और एक आज का दौर है जब छपरा कांड के मामले में भोजपुरी के गायक और राजद के नेता Santosh Renu Yadav को गिरफ्तार कर लिया गया है। आप समझिए कि एक तरफ छपरा में कांड होता है और उस कांड का प्रभाव इतना बढ़ जाता है कि सोशल मीडिया पर आकर Santosh Renu Yadav जो हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी राजीव प्रताप रूडी के लिए कुछ अपशब्द बातें बोल जाते हैं और उसके बाद राजीव प्रताप रूडी जो है उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराते हैं। उसमें ये आरोप लगाते हैं कि ये व्यक्ति हमको जान से मारने की धमकी दे रहा है। और इस Santosh Renu Yadav के लाइव के वीडियो में ये सुना गया था कि वो कह रहे थे कि मुंह तोड़ देंगे राजीव प्रताप रूडी का। और उसके बाद राजीव प्रताप रूडी ने एफआईआर दर्ज कराया और एफआईआर दर्ज कराने के बाद छपरा पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आज पटना पुलिस के साथ मिलकर Santosh Renu Yadav को गिरफ्तार कर लिया। माफ कीजिएगा, आज नहीं कल गिरफ्तार कर लिया। अब छपरा कांड के मामले में कितने लोगों पर गाज गिर चुकी है, जिस थाना क्षेत्र के अंतर्गत हुआ था उस थाना क्षेत्र के अध्यक्ष से, उस थाना अध्यक्ष से जो है सवाल हाजिर कर लिया गया था। उसके बाद छपरा के एसपी को भी बदल दिया गया है, गौरव मंगला को बदल दिया गया है, कुमार आशीष जो है अब छपरा के नए एसपी हैं। और आप समझ लीजिए कि एक कांड हुआ और कितने लोगों पर गाज गिर गई और राजद की मुश्किलें जो हैं लगातार बढ़ते जा रही हैं। एक तरफ रोहिणी आचार्य पर केसेज चल रहे हैं, रोहिणी आचार्य को जो है पुलिस कार्रवाई कर रही है रोहिणी आचार्य पर, और दूसरी तरफ Santosh Renu Yadav जो हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। आप समझ लीजिए कि सोशल मीडिया पे जो भी लोग आकर के द्वेष फैलाने का काम कर रहे हैं, छपरा के नाम पर लोगों को बांटने का काम कर रहे हैं, पुलिस उन सब पर कड़ी कार्रवाई कर रही है। और इसी कार्रवाई के तहत Santosh Renu Yadav को भी गिरफ्तार किया गया है। अब आप समझिए कि एक तरफ रोहिणी आचार्य ये आरोप लगा रही थी कि भारतीय जनता पार्टी के गुंडों ने आकर के उनको, उन पर हमला किया, उनको जान से मारने का प्रयास किया और जब वो सफल नहीं हुए तो उनको भद्दी भद्दी गालियां दी गई और उसके कारण जो है राजद के कार्यकर्ता और बीजेपी के गुंडों में बात फैल बढ़ गई और दोनों आपस में भिड़ गए। ये गुंडा वाला बात मेरा नहीं है, रोहिणी आचार्य ने कहा है।
और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से राजीव प्रताप रूडी जो हैं आते हैं, राष्ट्रीय चैनल पर आते हैं और कहते हैं कि सेल्फ डिफेंस में गोली चली है। उसके बाद कई वीडियोज जो हैं सोशल मीडिया पर वायरल हुए, जिसमें दोनों पक्ष की वीडियोस दिखाई दिए। एक तरफ से राजद का कार्यकर्ता भी जो है एक व्यक्ति के घर पर चढ़ाई करके लाठी और डंडे और पत्थरों से हमला कर रहे थे और दूसरी तरफ से उस व्यक्ति के घर का भी वीडियो वायरल हुआ, जिधर से भाजपा कार्यकर्ताओं पर आरोप लगाया गया कि ये गोली चला रहे हैं। उसमें वो साफ-साफ दिखाई दे रहे थे कि राइफल, कट्टा और पिस्तौल लेकर के घूम रहे थे वो लोग भी, और जवाबी कार्रवाई में उन्होंने गोली चलाई थी। अब आप समझिए कि एक छोटा सा कांड होता है, मामला इतना बढ़ जाता है कि गोली चल जाती है और गोली चलने के बाद से कई लोगों की मुश्किलें बढ़ जाती है। मुश्किलें इतनी बढ़ जाती है कि छपरा के बाहर रहने वाले लोगों पर भी एफआईआर किया जाता है, उनको भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। बाकी अब आगे क्या होगा और क्या कुछ अपडेट आएगा हम आप तक जरूर बताएंगे, लेकिन तब तक आप बने रहिएगा हमारे साथ और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। मेरा नाम वेद प्रकाश है, कैमरे के पीछे हैं विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।